बालो को तेजी से लंबा काला घना करने का ये बहतरीन घरलो उपाई आपको कहीं नहीं मिलेगा है तो हेलो फ्रेंट स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल नेचुरल है सरुशन में एक बेहदी इंपॉर्टरिन वीडियो के साथ जमाना भले ही कितना माडरन कीउना हो जाए लेकिन आज भी लंबे काले घने मुलायां बालो का ट्रेंट बरकरार है कुछ लड़कियों के बाल नेचुरिल लंबे होते हैं लेकिन आज भी कुछ ऐसी लड़किया हैं जो बालों को लंबा वा घना बनाने के लिए तरह तरह का treatment और product इस्तिमाल करती हैं मगर इतना कुछ करने के बावजुद भी बाल ना बढ़ी तो चिंता होने लगती है अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा ही होता है तो परिसान होने की जरूरत नहीं है हम आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे ट्रिक्स बताएंगे जिसे अब ना करके आप अपने बालों को घना काला लंबा बना सकती हैं मगर इन टिप्स को इस्तमाल करते हुए अपने डाइट और हेल्दी लाइप इस्टाल लेनी हूँगी तो चलिए जानते हैं कुछ ऐसे टिप्स जो आपको बाल बढ़ाने भी मदद करेंगे ये बालों की रूसी और रूखापन को भी दूर करता है और खोपड़ी की खुजली ऐसे समस्य से भी चुटकारा दिलाता है इसके लिए आप दो कच्चे आलू का रस ले ले और इसमें एक बड़ा चमस सहद और एक अंडे की जड़ती मिला है अब इसमस्रण को अपने बालों की जड़ों में लगाएं और एक घंटे बाद सैंपू से धोले आपको छुप योगय के बाद देखेंगे कि आपके बाल तेजी से घने और मजबूत हो रहे है जो कि आपके बालों की स्वास्त के लिए बहुत ही फार्दी मन्द होगा दूसरा उपाई यह है कि चावल का पानी चावल का पानी इस्तमाल करने के लिए आप लगभग आधा कब चावल ले ले और फिर उन्हें 15 से 20 मिनट के लिए पानी में भीगो कर रखते है जब आपके चावल थोड़े से भीग जाएंगे और नीचे बैठ जाएंगे तो उस पानी से उसे अच्छे से मस लें और फिर उस पानी को छान लें और फिर उस पानी से अपने बालों की मसाज करते हुए धीरे-धीरे लगाएं इस पानी को आप रूई की सहायता से भी लगा सकते हैं और फिर इस पानी से अपने स्कैल को धिरे-धिरे मसाज भी करें लगभग आदे घंटे बाद आप अपने बालों को साधे पानी से धोलें ये आपके बालों की जड़ों को बहुत ही मजबूत बनाएगा और आपके बाल मनाने में भी मदद करेगा तिसरा उपाया है कि करी पत्ते का हेर टॉनिक करी पत्ते को एक हेर टॉनिक के रुख में इस्तिमाल कर सकते हैं बालों की लंबाई के लिए करी पत्ता बहुत ही फार्दे मन्द होता है अगर आप करी पत्य का हेयर टॉनिक बनाएं और उसी निमित रुप से अपने बालों के लिए इस्तिमाल करें तो आपके बार बहुत जल्दी ही लंबे और घने हो जाएंगे और आपकी खुशूरती भी बढ़ जाएगी करी पत्य का हेयर टॉनिक आप खुद अपने घर पर मना सकते हैं इसके लिए आप करी पत्य को पानी में डाल कर कुछ दिर के लिए उबाल ले और तब तक उबाले जब तक पानी का रंग हराना हो जाए और इस पानी को अपने बालों में हपते में दो बाल लगा कर अपने बा मेथी दाना का इस्तिमाल करते थी और सुझाव भी देते थे कि मेथी दाना बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है इसमें भरपूर मात्रा में प्रोटीन होता है जो हेर फाल को रोकता है और आपके बालों की डेंडर की समस्या को भी दूर करता है इसे अपने बालों में इस्तिमाल करने के लिए रात को पानी में दो चमन मेठी दाना भी हो दे। इसमें एक चमच नाजल का तेल मिला करके अपने बालों में लगाएं और तीस मिट के बास सैंपू कर ले। ऐसा आप हफते में तीन बार कर सकते हैं। पाचवाग पाई है कि बालों की जड़ों की मसाज करें। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक सिए सब्सक्राइब जरूर करें।